प्रिय छात्रों, Ek Prayas चैनल पे आप सबका फिर से स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ करेंट अफेयर्स सीरीज़ का दूसरा वीडियो लेकर के आया हूं, जिसमें april 2020 से लेकर जून 2020 के मध्य के जितने भी महत्वपूर्ण राष्ट्रीय घटनाक्रम हैं उन सबको मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा। साथ में जो भी लोग छियासठवीं BPSC की परीक्षा में प्रतिभाग करने जा रहे हैं या UPPCS की परीक्षा हो या अन्य किसी भी राज्य लोक सेवा आयोग की परीक्षा में अगर वो अपीयर होने जा रहे हैं तो उनके लिए ये अति महत्वपूर्ण तथ्य बहुत ही कारगर होगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं अप्रैल 2020 के साथ में। सबसे पहला क्वेश्चन है कि वर्ल्ड बैंक ने भारत को कोविड नाइन्टीन से लड़ने हेतु कितना अनुदान प्रदान किया है? तो एक बिलियन डॉलर दिया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। कोरोना कवच ऐप लॉन्च किया गया है जो कि कोरोना पॉजिटिव मरीजों की लोकेशन मैपिंग में इस्तेमाल होगा। दूसरा, लाइफलाइन उड़ान कोविड नाइन्टीन से लड़ने हेतु आवश्यक उपकरण एवं दवाओं के परिवहन के लिए जिन विमानों का उपयोग किया जाएगा उसे नाम दिया गया है लाइफलाइन उड़ान। चूँकि कोविड नाइन्टीन के कारण लॉकडाउन में सारी सेवाएं बंद है तो जो आवश्यक उपकरण या दवाओं का परिवहन किया जाएगा तो उसके लिए जो उड़ान सेवा इस्तेमाल होगी उसे नाम दिया गया लाइफलाइन उड़ान। NHAI national highway authority of India ने एक वर्ष में सर्वाधिक सड़क का निर्माण किया है, तो कितने सड़क का निर्माण हुआ है? तो तीन हज़ार नौ सौ उन्यासी किलोमीटर एनएच नेशनल हाईवे का निर्माण एक वर्ष में किया गया है। आई गॉड पोर्टल ये क्या है? तो फ्रंटलाइन कर्मियों के क्षमता निर्माण में वृद्धि करना जो कोविड नाइन्टीन राहत कार्य में लगे हुए हैं। मीन्स फ्रंटलाइन कर्मी जो कि कोविड नाइन्टीन में लगे हुए हैं उनके क्षमता के निर्माण में वृद्धि करना, उसके लिए जिस पोर्टल का उपयोग किया जा रहा है उसका नाम दिया गया है आई गॉड पोर्टल। एशियाई विकास बैंक ने भी कोविड नाइन्टीन से लड़ने हेतु एक सहायता राशि प्रदान की है जो कितनी है? तो 2.2 बिलियन डॉलर। वर्ल्ड बैंक के द्वारा एक बिलियन डॉलर दिया गया था, एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा 2.2 बिलियन डॉलर की सहायता राशि दी गई है। एमएचआरडी ने एक नई पहल लॉन्च किया है जिसका नाम रखा गया है भारत पढ़े ऑनलाइन अभियान। चूँकि स्कूल कॉलेजेस बंद हैं तो एमएचआरडी ने यह पहल किया है कि छात्र घर पे भी रह कर के पढ़ाई कर सकते हैं, जिसका नाम दिया गया है भारत पढ़े ऑनलाइन अभियान। युक्ति पोर्टल भी लॉन्च किया गया है, तो ये क्या है Yukti portal? Young India combating Covid with knowledge technology and innovation. इसका पूरा नाम है, युक्ति पोर्टल का पूरा नाम क्या है? Young India combating Covid nineteen with knowledge technology and innovation. इसके द्वारा एमएचआरडी शैक्षिक संस्थाओं के पहलों की निगरानी करेगा।
उसके बाद देखो अपना देश, पर्यटन मंत्रालय की वेबिनार श्रृंखला लॉन्च की गई है, देखो अपना देश। गृह मंत्रालय ने किस एप्लीकेशन के इस्तेमाल पे चिंता जाहिर की है? तो जूम एप्लीकेशन काफ़ी चर्चा में रहा है, जिसके ऊपर गृह मंत्रालय ने भी इस एप्लीकेशन के इस्तेमाल पर चिंता जताई है। Asian infrastructure investment bank AIIB भारतीय राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्रणाली में मजबूती लाने हेतु कितने रुपए की मदद कर रहा है? तो Asian infrastructure investment bank 500 million dollar की सहायता राशि प्रदान कर रहा है। राष्ट्रपति के नए सचिव कौन होंगे? कपिल देव त्रिपाठी राष्ट्रपति के नए सचिव होंगे ये। न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी ने भी भारत को वित्तीय सहायता प्रदान आ, करी है। कितने का? तो एक बिलियन डॉलर की यह वित्तीय सहायता प्रदान करने जा रहा है। टीम मास्क फोर्स क्या है यह? तो टीम मास्क फोर्स बीसीसीआई द्वारा अग्रणी क्रिकेटरों के साथ मास्क पहनने के महत्व के बारे में लोगों के अंदर जागरूकता फैलाना है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मास्क को पहने, जिससे कोविड नाइन्टीन को रोका जा सके। नई केंद्रीय सतर्कता आयुक्त किसे बनाया गया है? तो जो देश के नए सतर्क केंद्रीय सतर्कता आयुक्त होंगे वो संजय कोठारी होंगे। बजट पारदर्शिता एवं जवाबदेही में भारत का जो स्थान है वो तिरपनवें स्थान पे है Bharat. GRID global report on internal displacement 2020 की रिपोर्ट है, जिसमें बताया गया है कि भारत में 50 लाख से ज़्यादा विस्थापन हुआ है। तो इस तरह से यह अप्रैल 2020 के महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स टॉपिक थे जो राष्ट्रीय घटनाक्रम से संबद्ध थे। अब मैं आप सबके साथ मई 2020 के जो भी राष्ट्रीय महत्व के जो चीज़ें हैं, तथ्य हैं, वो मैं आप सबके साथ डिस्कस करूंगा। एक word USAID means United States Agency for International Development तथा नई दिल्ली स्थित कंपनी IPE ग्लोबल की सहयोगी परियोजना जिसका नाम दिया गया है PAHAL, partnership for affordable health care access and longevity हेतु यूएसएड कितनी सहायता राशि प्रदान करेगा? तो तीन मिलियन डॉलर की सहायता राशि प्रदान करेगा। One nation one ration card क्या स्कीम है? तो राशन कार्डों की अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी को यह सुनिश्चित करेगा। इससे सैंतीस परसेंट प्रवासी मजदूर जो हमारे कुल आबादी के हैं उनको इससे लाभ मिलेगा। सैंतीस परसेंट प्रवासी मजदूर जो कि कुल आबादी के हैं ये, उनको इसका लाभ दिया जाएगा। इसमें बेसिकली पोर्टेबिलिटी की सुविधा होगी। किसी भी राज्य में अगर कोई प्रवासी जा कर के रहता है तो उसके हिस्से का अनाज उस वो वहीं पे ले सकता है। परियोजना निगरानी इकाई क्या है? तो कोयला मंत्रालय द्वारा कोयला खानों के जल्द परिचालन की सुविधा हेतु नई इकाई की स्थापना की गई है, जिसका नाम दिया गया है परियोजना निगरानी इकाई।
आइडियाथॉन यह एक अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार है जिसका आयोजन जल शक्ति मंत्रालय द्वारा national mission for clean Ganga NMCG ने फ्यूचर फॉर रिवर मैनेजमेंट विषय पर इसका आयोजन किया है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, इसके तहत 20 करोड़ महिलाओं के जनधन खातों में 500 रुपये डाले गए हैं। पहली खेप डाली गई थी, फिर दोबारा भी उनके खातों में पाँच पाँच सौ रुपये डाले गए हैं। GeM portal, government e market place portal पर self S H G means self help groups द्वारा बनाए गए उत्पादों को किस नाम से लॉन्च किया गया है? तो अब सरकारी पोर्टल पे भी सरकार के जो government e market place portal है उस पर जो भी स्वयं सहायता समूहों द्वारा जो उत्पाद बनाए जाएंगे उसको किस नाम से जेम पोर्टल पे लॉन्च किया गया है? तो उसका नाम दिया गया द सरस कलेक्शन। मालदीव में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए एक ऑपरेशन चलाया गया जिसका नाम रखा गया ऑपरेशन समुद्र सेतु। हाल ही में नागरिक उड्डयन महानिदेशालय डीजीसीए ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? गरुड़ पोर्टल को लॉन्च किया है जिसका पूरा नाम है government authorisation and relief using drones. Covid nineteen के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है, गरुड़ पोर्टल को डीजीसीए के द्वारा। हाल ही में मौसम विभाग ने किन नए जगहों का मौसम बताना प्रारंभ कर दिया है? तो वो दो जगह नए हैं, एक तो पीओके और दूसरा गिलगित बाल्टिस्तान। इन दोनों जगहों का मौसम विभाग ने मौसम बताना शुरू कर दिया है। लोक लेखा समिति के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो विपक्ष के नेता अधीर रंजन चौधरी लोक लेखा समिति के नए अध्यक्ष होंगे। वंदे भारत मिशन क्या है? तो दुनिया भर में कोविड नाइन्टीन के कारण जब लॉकडाउन लगाना पड़ा तो भारत के कई सारे लोग अलग अलग देशों में फंस गए, तो उनको वंदे भारत मिशन के तहत दुनिया भर में फंसे भारतीयों की स्वदेश वापसी के लिए अभियान चलाया गया था। इंटरनेट उपयोगकर्ताओं में भारत का स्थान पूरे विश्व में दूसरा है, पहला स्थान वैसे चीन का है। जो सबसे महत्वपूर्ण तथ्य इसमें यह है कि ग्रामीण उपयोगकर्ता पहली बार ऐसा हुआ है कि शहरी उपयोगकर्ताओं की संख्या से ज़्यादा उनकी संख्या हो गई है, मीन्स 227 मिलियन इंटरनेट उपयोगकर्ता ग्रामीण लोग हैं, साथ में शहरी लोग उससे कम 205 मिलियन लोग हैं। अगर प्रतिशत जनसंख्या के आधार पर अगर उपयोगकर्ता की बात की जाए तो अमेरिका अपने कुल जनसंख्या जो वहाँ की है उसका 88 परसेंट लोग वहाँ पे इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं, चीन में इकसठ परसेंट और पूरे विश्व में भारत में जो कुल जनसंख्या में इंटरनेट का उपयोगकर्ताओं की संख्या है वो चालीस फीसदी है। राज्यों में उपयोगकर्ता की अगर बात की जाए तो दिल्ली पहले स्थान पे है, केरल दूसरे स्थान पे है। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने कोविड नाइन्टीन से निपटने हेतु कितना ऋण दिया? तो 500 मिलियन डॉलर का ऋण दिया है।
राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? 11 मई को। केंद्रीय कीटनाशक बोर्ड ने अभी रिसेंट में ही किन टीबी दवाओं का फसलों पर उपयोग को पूरी तरह से प्रतिबंधित किए जाने की सिफारिश की है? तो वो दो दवाइयाँ हैं, एक तो है स्ट्रेप्टोमाइसिन और दूसरा है टेट्रासाइक्लिन। बताया गया है कि जितनी इसके लिए उपयोग की परमिशन दी गई है उससे ज़्यादा फसलों में कीटनाशक के रूप में इसका उपयोग किया जा रहा है, जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए बहुत ही प्रॉब्लमेटिक है, इसलिए इस पर रोक लगाने की बात की गई है। भारत के रजिस्ट्रार जनरल द्वारा बताया गया जो आंकड़ा है उसके आधार पे राष्ट्रीय जन्म दर जो है 20 है, जिसमें बिहार में सर्वाधिक जन्म दर है तथा अंडमान निकोबार में न्यूनतम जन्म दर देखा गया है। मृत्यु दर की बात की जाए तो देश का मृत्यु दर अब बहुत ही कम होकर के 6.2 पे आ गया है। अगर राज्यों की बात की जाए तो अभी भी छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक तथा दिल्ली में न्यूनतम मृत्यु दर है। शिशु मृत्यु दर की बात की जाए तो 32 है इंडिया का, जिसमें एमपी में सबसे कम शिशु मृत्यु दर अब हो गई है। भारत सरकार ने कितने करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा की है? तो 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज की घोषणा भारत सरकार के द्वारा की गई है। इवेंट बॉट क्या है? तो इवेंट बॉट भारत की कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम, जिसे सर्ट के नाम से भी जाना जाता है, इसके द्वारा एक मैलवेयर के खिलाफ चेतावनी दी गई है, जिसका नाम रखा गया है इवेंट बॉट। गोल कार्यक्रम क्या है? तो G O A L, goal means going online as leaders. आदिवासी युवाओं को मेंटरशिप प्रदान करने हेतु फेसबुक के साथ यह एक कार्यक्रम चलाया जाएगा। शेकातकर समिति किससे संबंधित है? सीमा अधोसंरचना हेतु सिफारिशें देने के लिए शेकातकर समिति का गठन किया गया था, जिन्होंने अपनी सिफारिशें दी हैं। भारतीय रेलवे ने 12,000 horse power electric locomotive engine का परिचालन किया, जिसको बनाया गया है मधेपुरा बिहार में। अधिकतम गति इसकी 120 किलोमीटर प्रति घंटा है तथा भार उठाने में अगर कहा जाए तो यह 6000 टन का भार उठाने में सक्षम है। आयुष्मान भारत के लाभार्थियों की संख्या कितनी पार कर गई है? तो 1 करोड़ को पार कर चुकी है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत ग्रामीण सड़क निर्माण में उपयोग हेतु कायर जियो टेक्सटाइल्स, जिसे जो नारियल की खोई होती है जिसे फेंक दिया जाता है, उसकी मदद से, कॉयर की मदद से जियो कॉयर जियो टेक्सटाइल्स बनाए जाएंगे, जो कि बायोडिग्रेडेबल होगा और पर्यावरण के लिए यह अनुकूल भी होगा। अगला, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना से लाभान्वित किसानों की संख्या कितनी रहे बताई गई है? 9 करोड़ 60 लाख लोग किसान जो है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना से लाभान्वित हुए हैं। आईएनएस कलिंग, आईएनएस कलिंग में किस मिसाइल पार्क की आधारशिला रखी गई है? तो उस मिसाइल पार्क का नाम जो रखा गया है अग्निप्रस्थ रखा गया है। तो वैसे लोग जो कि मिसाइल के बारे में जानने के इच्छुक हैं वो इस पार्क में जाकर नॉलेज हासिल कर सकते हैं। आईएनएस कलिंग क्या है? तो भारतीय नौसैनिक प्रतिष्ठान है जो कि विशाखापट्टनम में स्थित है। तो इस तरह से मई महीने के जो महत्वपूर्ण तथ्य थे वो मैंने आप सबके साथ डिस्कस किया। अब मैं आप सबके साथ जून 2020 के जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन सबको डिस्कस करूंगा। वन नेशन वन कार्ड योजना में कुल शामिल राज्यों की संख्या कितनी है? तो one nation one ration card की जो योजना थी उसमें पहले सत्रह राज्य थे, अब तीन और राज्य आकर के जुड़ गए हैं, तो अब कुल राज्यों की संख्या बीस हो गई है। केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा निर्धारित समर्थन मूल्य जो धान का निर्धारित किया गया है वह अट्ठारह सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित हुआ है, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में तिरपन रुपये प्रति क्विंटल की इसमें बढ़ोतरी हुई है। पीएम स्वनिधि योजना क्या है? PM Svanidhi, PM street vendor Atmanirbhar Nidhi इसका नाम रखा गया है। यह एक क्रेडिट सुविधा योजना है जिससे शहरी व ग्रामीण वेंडर्स को दस हज़ार रुपये का ऋण प्रदान किया जाएगा, ताकि अगर किसी का रोज़गार प्रभावित हुआ है तो वह अपने आप को फिर से फाइनेंशियली सुदृढ़ कर सके। विमल जुल्का समिति किससे संबंधित है? तो फिल्म मीडिया इकाइयों के युक्तिकरण पर इन्होंने रिपोर्ट प्रस्तुत किया है। कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नया नाम क्या रखा गया है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट। स्वदेश पहल क्या है? Skilled workers arrival database for employment support. यह क्या है बेसिकली स्वदेश योजना? तो विदेशों से लौटने वाले जो भारतीय लोग हैं उनका डेटाबेस तैयार करना कि वो उन किस कार्य में दक्ष हैं और उनकी सेवाएं भारत में उपयोग करना, ताकि आत्मनिर्भर भारत का जो सपना है उसे पूरा किया जा सके। इसके लिए सरकार ने स्वदेश पहल लॉन्च किया है। ट्यूलिप पोर्टल क्या है? तो यह एक इंटर्नशिप कार्यक्रम है। इसे आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय तथा मिनिस्ट्री ऑफ एमएचआरडी ने मिलकर प्रारंभ किया है। महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ्य और पोषण से संबंधित मामलों की जांच हेतु 10 सदस्यीय टास्क फोर्स का गठन किया गया है, जिसकी अध्यक्षता किस कौन करेंगे? तो जया जेटली करेंगे। वर्ष 2020-21 में मनरेगा योजना के तहत कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? तो एक लाख एक हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। जब से यह योजना लॉन्च हुई है तब से आज तक में यह सर्वाधिक रुपए इस योजना के तहत आवंटित किए गए हैं। पर ड्रॉप मोर क्रॉप क्या है? तो पर ड्रॉप मोर क्रॉप कृषि सिंचाई योजना है। वित्त वर्ष 2020-21 में इसके लिए 4000 करोड़ रुपए आवंटित किया गया है। जैसा कि आप जानते भी होंगे, पर ड्रॉप मोर क्रॉप जिसमें स्प्रिंकलर टेक्निक्स या अदर टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल करके कम पानी में ज़्यादा से ज़्यादा फसलों को कैसे उत्पादित किया जा सकता है, उसके लिए योजना लाई गई थी। Arpit, airborne rescue pod for isolated transportation, Arpit का पूरा नाम है। इसे विकसित किया गया है भारतीय वायुसेना द्वारा पृथक परिवहन हेतु।
F S S A I food safety की जो मानक है, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में अग्रणी राज्य कौन है? तो गुजरात पहले स्थान पे, फिर तमिलनाडु और फिर महाराष्ट्र। सहकार मित्र योजना क्या है? तो युवाओं हेतु इंटर्नशिप प्रोग्राम है यह सहकार मित्र योजना, जिसमें सहकारी समितियों से सीखने में युवाओं को मदद मिलेगी कि कैसे वहाँ पे कार्य किया जाता है और आत्मनिर्भर भारत का सपना यहाँ भी पूरा हो सकेगा। ऑपरेशन डेजर्ट चेज क्या है? तो यह एंटी जासूसी ऑपरेशन है जिसे 2019 में सैन्य इंटेलिजेंस द्वारा शुरू किया गया था। रेलवे सुरक्षा बल द्वारा लॉन्च किया गया रोबोट का नाम क्या रखा गया है? कैप्टन अर्जुन। भारत पहली बार किस देश के विजय दिवस पर अपनी तीनों सेनाओं को भेजेगा? तो रूस में तीनों सेनाओं को भेजा गया था। 1945 में नाजी जर्मनी के आत्मसमर्पण को चिन्हित करने हेतु हर साल यह विजय दिवस रूस में मनाया जाता है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत 42 करोड़ नागरिकों को कितनी वित्तीय सहायताएं प्रदान की गई? तो पैंसठ हज़ार चार सौ चौवन करोड़ रुपए। तीन रूप में यह दिया गया, एक तो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के तहत, दूसरा उज्ज्वला योजना के तहत और तीसरा जो बीपीएल कार्ड धारक थे उनको यह लाभ दिया गया। वियना कन्वेंशन के उल्लंघन के बाद भारत ने अपने उच्चायोग में 50% स्टाफ की कटौती किस देश के साथ किया? तो वह देश है पाकिस्तान। निजी क्षेत्र को अंतरिक्ष गतिविधियों में मार्गदर्शन देने के लिए किस संस्था का गठन किया गया? तो इन स्पेस, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र। यह निजी क्षेत्र को अंतरिक्ष गतिविधियों के लिए आगे आने के लिए मार्गदर्शन प्रदान करेगा। नीति आयोग ने इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम आईटीएफ के साथ मिलकर कौन सा प्रोजेक्ट लॉन्च किया है? Decarbonising transport in India, come carbon परिवहन प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए। E blood services mobile application क्या है? तो भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की यह पहल है, इसके तहत नियमित रक्त जरूरत वाले लोगों की जो समस्याएं हो रही है उसको दूर करने के लिए e blood services mobile application को लॉन्च किया गया है। भारतीय नौसेना ने किस टारपीडो डेकॉय सिस्टम को शामिल किया है? तो उसका नाम है मारीच। स्वदेश विकसित है, पनडुब्बी विरोधी युद्ध क्षमताओं में यह वृद्धि करेगा। वार्षिक टीबी रिपोर्ट 2020 जारी किया गया है, जिसमें 2019 में नए मामले 24.04 लाख थे। 2025 में टीबी मुक्त होने का भारत का लक्ष्य है। बड़े राज्यों में अगर बात की जाए प्रदर्शन कर, बेहतर प्रदर्शन करने वालों की बात, तो गुजरात ने सबसे बढ़िया प्रदर्शन किया है। छोटे राज्यों की बात की जाए तो सबसे बेहतर प्रदर्शन नागालैंड एवं त्रिपुरा का है तथा केंद्र शासित प्रदेशों में बेहतर प्रदर्शन दादर नगर हवेली एवं दमन एवं दीव का रहा है। स्टार्स कार्यक्रम के तहत विश्व बैंक समूह ने कितना ऋण मंजूर किया है? तो 500 मिलियन डॉलर जो है इसका ऋण मंजूर किया गया है।
तो इस तरह से अप्रैल, मई तथा जून का करेंट अफेयर्स मैंने आप सबके साथ जो महत्वपूर्ण राष्ट्रीय घटनाक्रम थे उसे डिस्कस किया। उम्मीद करता हूँ आप सबको इससे लाभ भी मिला होगा। इस वीडियो से पहले मैंने जनवरी से लेकर मार्च तक का करेंट अफेयर्स भी अपडेट कर दिया था, तो आप लोग उस वीडियो को भी देखें। साथ में इस वीडियो जनवरी से लेकर जून 2020 तक के जितने भी महत्वपूर्ण राष्ट्रीय घटनाक्रम हैं वो इन दोनों वीडियोज़ में मैंने कवर कर दिया है। और अगर आपको लाभ मिले तो कृपया चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें तथा अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो चैनल का उद्देश्य है वो पूरा किया जा सके। धन्यवाद।